हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine Orofer XT tablet के बारे में। जी हाँ, Orofer XT tablet एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन मानी जाती है, खासकर बॉडी में खून की कमी को पूरा करने के लिए। जी हाँ, जब बॉडी में खून की कमी होती है, उसमें जो आयरन की कमी होती है, हीमोग्लोबिन की कमी होती है, vitamin B nine folic acid की कमी होती है, तो बॉडी में ऑक्सीजन की कमी होती है। ऑक्सीजन की कमी होगी तो बॉडी में घातक परिणाम देखने को मिल सकते हैं, मृत्यु भी हो सकती है। तो अलग अलग कंडीशन में जब खून की कमी होती है, खासकर गर्भवती महिलाओं में, कोई महिलाएं ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, उनमें भी हमारी जब खून की कमी होती है तो ये हमारा Orofer XT tablet बहुत ही अच्छा असर दिखाता है। तो आज हम देखेंगे Orofer XT tablet के अंदर मेन एपीआई, मेन कंटेंट क्या मिला होगा, इसका उपयोग कहां कहां होता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का तरीका, इसका साइड इफेक्ट, इसका प्रिकॉशन, इसका डोज, मतलब इस टैबलेट की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, Orofer XT tablet के अंदर जो हमारा मेन एपीआई, मेन कंटेंट होगा, टोटल यहाँ पे दो कंटेंट मिले हुए होते हैं डियर। सबसे पहले बात करेंगे फेरस एस्कॉर्बेट, जिसे हम आयरन भी बोलते हैं, इस टैबलेट के अंदर 100 mg के अमाउंट में मिला होगा। अगला है फोलिक एसिड यानी कि विटामिन बी नाइन बोलते हैं, जो कि इस टैबलेट में डेढ़ एम जी, जी हाँ, डेढ़ एम जी के अमाउंट में मिला होगा। मैन्युफैक्चर की बात कर लें तो बहुत ही popular manufacturer Emcure pharmaceutical limited द्वारा बनाई जाती है। 30 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और 10 टैबलेट के एक स्ट्रिप की कीमत 180 से 190 के आसपास एमआरपी होती है डियर। बात करेंगे यूजेस की। जी हाँ, मेनली Orofer XT tablet का इस्तेमाल कहां कहां देखने को मिलता है। मेनली आपके आयरन की कमी, जो हमारे हमारी जो ब्लड का लॉस हो गया है, लो इंटेक ऑफ आयरन है, तो उस आयरन की कमी को पूरा करती है, ब्लड में आयरन की मात्रा बढ़ाती है। साथ ही साथ जो एनीमिया की कंडीशन है उसको प्रिवेंट करती है, स्पेशली जब हमारी जो प्रेग्नेंट वुमेन है, जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, उनमें जो एनीमिया कमी होती है उसको दूर करने का काम करती है। साथ ही साथ जो आपके आरबीसी के फॉर्मेशन में भी मदद करती है, साथ ही साथ प्लेटलेट के भी फॉर्मेशन में ये बहुत ही ज्यादा मददगार साबित होती है। तो इन इन जगह पे Orofer XT tablet का यूज देखने को मिलता है डियर। बात करेंगे काम कैसे करती है। जी हम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, देखिए दो कंटेंट मिले हैं, आयरन और फोलिक एसिड। सबसे पहले बात करेंगे आयरन। आयरन क्या करता है, ये ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करता है, साथ ही साथ ऑक्सीजन के सैचुरेशन को बॉडी में इंप्रूव करता है, जिससे आपके बॉडी में क्या होता है, एनर्जी लेवल मेंटेन रहता है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल आपका फंक्शन, पाचन शक्ति, पाचन क्रिया मेंटेन होती है, इम्यून सिस्टम आपका बूस्ट होता है, बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट होता है, बॉडी में सारी क्रिया ब्लड के फॉर्मेशन से बहुत अच्छी चलने लगती है। बात करेंगे विटामिन बी नाइन या फोलिक एसिड की, तो एक तरह से ये water soluble B complex vitamin होता है, जो कि आपके किसमें, डीएनए के फॉर्मेशन में, रेड ब्लड के फॉर्मेशन में एक कोएंजाइम, कोएंजाइम की तरह एक्ट करता है। साथ ही साथ ये रिस्पॉन्सिबल होता है किसमें, ऑक्सीजन की सप्लाई में और ओवरऑल बॉडी के ग्रोथ में, ओवरऑल बॉडी के डेवलपमेंट में, ऑक्सीजन सप्लाई में, हर एक जगह यहाँ पे विटामिन बी नाइन या फोलिक एसिड का रोल होता है। बात करेंगे डियर इसके डोजेस की। जी हाँ, मेनली इसका डोज आपके डॉक्टर के सलाह के बाद ही होना चाहिए। बात करेंगे कि इस टैबलेट को ओरली लिया जाता है, च्यू क्रश नहीं किया जाता, खाने के बाद लेने से इसका बेहतरीन असर देखने को मिलता है। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ प्रिकॉशन की, तो इसको यूज करने से पहले इसके लेवल का डायरेक्शन अच्छे से जरूर पाएं, बच्चों की पहुंच से दूर रखें और इस मेडिसिन को टी या कॉफी के साथ लेना अवॉइड करें, क्योंकि ये आयरन के एब्जॉर्प्शन में इंटरफेयर कर सकता है। साथ ही साथ जितना भी रिकमेंडेड डोज है उससे ज्यादा कभी न लें, जितना बताया गया है उसी मात्रा में ही लेते रहें। बात करेंगे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इस टैबलेट को लेने के बाद थोड़ा सा कॉन्स्टिपेशन, कब्ज की समस्या देखने को मिल सकती है, पेट में थोड़ा गुड़गुड़ाहट, सूजन हो सकती है, माउथ में बिटर टेस्ट देखने को मिल सकता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका OroferXTtablet. जी हाँ, एक ऐसी टैबलेट जो बॉडी में खून की कमी को पूरा करता है, हीमोग्लोबिन की कमी, आयरन की कमी, गर्भवती महिलाओं में जो महिलाएं ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं उनमें बहुत ही अच्छा असर देखने को मिलता है। साथ ही साथ अदर एडल्ट्स भी इसे लेते हैं, जिससे उनके बॉडी में खून की कमी दूर हो जाती है। इस टैबलेट की जानकारी कैसी लगी, इसी तरीके से और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो इस प्लेलिस्ट को एक बार जरूर विजिट कीजिएगा। अगली मेडिसिन, अगली दवाई किसके बारे में बताएं उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.